हेलो बच्चों, मैं नेहा चौधरी रसायन विज्ञान की प्रायोगिक कक्षा में आपका स्वागत करती हूँ। देखिए बच्चों, पिछले वीडियो में हम लोगों ने प्रबल अम्लीय समूह के हेलो बच्चों, मैं नेहा चौधरी रसायन विज्ञान की प्रायोगिक कक्षा में आपका स्वागत करती हूँ। देखिए बच्चों, हम लोग प्रबल अम्लीय समूह के गुणात्मक विश्लेषण के बारे में पढ़ रहे थे और पिछले वीडियो में हम लोगों ने क्लोराइड, ब्रोमाइड और आयोडाइड मूलक की पहचान के बारे में पढ़ा और आज हम लोग बात करेंगे नाइट्रेट और ऑक्सलेट मूलक के बारे में, यानी किस तरीके से किसी दिए गए अकार्बनिक लवण में नाइट्रेट और ऑक्सलेट मूलक की पहचान की जाती है, इसके बारे में हम आज पढ़ेंगे। उद्देश्य देखिए क्या है उद्देश्य, दिए गए दो अकार्बनिक लवणों में नाइट्रेट आयन एवं ऑक्सलेट मूलक की पहचान करना। और देखिए आवश्यक सामग्री, परख नलियां, परख नली होल्डर, परख नली स्टैंड, क्वथन नली, आवश्यक अभिकर्मक एवं कांच की छड़। ठीक है, आगे देखिए, अब देखिए सबसे पहले नाइट्रेट का परीक्षण कैसे करते हैं। देखिए यहाँ पर नाइट्रेट का परीक्षण इस तरीके से टेबल बनाएंगे और देखिए प्रारंभिक परीक्षण देखिए, एक शुष्क परख नली में लवण लेकर उसमें 2 से 3 एम एल सांद्र एच टू एस ओ फोर डालकर हल्का गर्म करने पर, देखिए क्या करेंगे, टेस्ट ट्यूब लेंगे, टेस्ट ट्यूब में थोड़ा सा सॉल्ट लेंगे, लवण लेंगे और हम लवण में क्या करेंगे, 2 से 3 एम एल क्या करेंगे हम लोग सांद्र एच टू एस ओ फोर डालकर, यानी सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल डाल के हम गर्म करेंगे। क्या होता है, तीक्ष्ण गंध युक्त भूरे रंग की गैस निकलती है। और देखिए भूरे रंग की गैस कौन सी होती है, एन ओ टू। इससे हमें क्या पता लगता है कि जो हमारा नाइट्रेट है एन ओ थ्री माइनस हो सकता है। क्लियर है। अभिक्रिया देखिए, two N A N O three plus H two S O four, ये बन गया N A two S O four plus two H N O three. और अब क्या होगा, फोर एच एन ओ थ्री से देखिए क्या बनेगा, फोर एन ओ टू। ठीक है, ये गैस बन गई nitrogen dioxide, four N O two plus O two और टू एच टू ओ, दो जल के अणु। अब देखिए तो ध्यान दीजिए कि यहाँ पे हम क्या काम में ले रहे हैं, भाई नाइट्रेट का परीक्षण करना है तो हमें यहाँ पे ऐसा सॉल्ट काम में लेना है जिसमें कि नाइट्रेट उपस्थित है, यानी हम काम में ले रहे हैं सोडियम नाइट्रेट N A N O three. ठीक है, इस तरीके से देखिए ये गैस बनती है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और ये कैसी होती है, भूरे रंग की। आगे देखिए, उक्त परख नली में तांबे की छीलन डालकर गर्म करने पर, अब हम क्या करेंगे, उक्त परख नली में तांबे की छीलन डालेंगे, यानी छोटे-छोटे का-, जो कॉपर है, तांबा है, उसके छोटे-छोटे टुकड़े डालेंगे, गर्म करेंगे तो क्या होगा, जो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है एन ओ टू, उसके गाढ़े भूरे रंग के धूम्र तेजी से निकलते हैं तथा विलयन कैसा हो जाता है, नीला हो जाता है, यानी हमारा नाइट्रेट एन ओ थ्री माइनस हो सकता है, यानी इससे भी यही पता लगा कि नाइट्रेट हो सकता है। अभिक्रिया देखिए, two N A N O three plus four H two S O four plus three C U, भाई यहाँ पे हम तांबे की छीलन डाल रहे हैं ना, थ्री सी यू, क्या बना, N A two S O four plus three C U S O four. देखिए जो ध्यान दीजिए यहाँ पे कॉपर सल्फेट बनता है सी यू एस ओ फोर, और two N O plus four H two O. तो देखिए बच्चों, यहाँ पे जो कॉपर सल्फेट बनता है इसके कारण विलयन कैसा हो जाता है, नीला हो जाता है। क्लियर है? आगे देखिए, जो ये NO बना है तो two N O plus O two से two N O two, nitrogen dioxide का क्या हो जाता है, निर्माण। यानी जो हमारे ये धूम निकलते हैं वो और गहरे भूरे रंग के निकलते हैं। क्लियर है यहाँ तक का? आगे देखिए, अब देखिए बच्चों, हम इसका निश्चयात्मक परीक्षण करते हैं और देखिए बच्चों बहुत अच्छा परीक्षण है, इसे वलय परीक्षण कहा जाता है। देखिए निश्चयात्मक परीक्षण, देखिए वलय परीक्षण बहुत अच्छा टेस्ट है, हम लोग लैब में करके देखेंगे। देखिए ध्यान से देखिए, इसमें होता क्या है, सोडियम कार्बोनेट निष्कर्ष या लवण का जलीय विलयन लेकर उसमें फेरस सल्फेट का ताजा विलयन मिलाते हैं। समझिए यहाँ पर, यहाँ पे हम क्या करते हैं, जो हमारा सॉल्ट है, लवण है, उसका सोडियम कार्बोनेट निष्कर्ष बनाते हैं या फिर क्या करते हैं, लवण का जलीय विलयन काम में लेते हैं और उसमें फेरस सल्फेट का ताजा बना हुआ विलयन मिलाते हैं और इस विलयन में परख नली की दीवार के सहारे एक से दो एम एल सांद्र H two S O four डालने पर, ठीक है, यानी सांद्र H two S O four डालते हैं, क्या होगा, दोनों विलयनों के मिलने के स्थान पर नाइट्रोसोफेरस सल्फेट की भूरे रंग की वलय बनती है। देखिए मुझे बहुत अच्छा Practical है ये, इसमें बहुत क्लियर सी रिंग बनती है, ब्राउन कलर की रिंग बनती है, यानी भूरे रंग की वलय, जिसे हम वलय भी बोल सकते हैं। और इससे क्या पता लगता है, नाइट्रेट NO3 three minus हमारा क्या है, निश्चित है। अब देखिए जो भूरे रंग की वलय बनती है, जो रिंग बनती है, वो किसके कारण बनती है, नाइट्रोसोफेरस सल्फेट के कारण। तो देखिए ध्यान दीजिए यहाँ पे अभिक्रिया क्या होती है, six F E S O four यानी ferrous sulphate plus two H N O three plus three H two S O four, ठीक है, इनके बीच में अभिक्रिया हो रही है। क्या होगा, थ्री एफ ई टू और एस ओ फोर का whole thrice plus four H two O plus two N O. अब क्या होगा, एन ओ, ये जो एन ओ बना है ये फेरस सल्फेट के साथ दोबारा अभिक्रिया करेगा, यानी F E S O four plus N O, इनके बीच में अभिक्रिया होगी। और ये देखिए F E S O four N O यानी नाइट्रोसोफेरस सल्फेट बन जाएगा। देखिए बच्चों ये होता है नाइट्रोसोफेरस सल्फेट और इसी के कारण भूरे रंग की वहाँ क्या बनती है, वलय। तो देखिए बच्चों इसे वलय परीक्षण या रिंग टेस्ट कहा जाता है। और देखिए जो रिंग टेस्ट है ये बहुत अच्छा है, बहुत क्लियर वहां पे रिंग बनती है। क्लियर है यहाँ तक का? आगे देखिए, तो अब देखिए बच्चों नाइट्रेट का परीक्षण कर लिया। अब हम बात करते हैं ऑक्सलेट के परीक्षण के बारे में कि किस तरीके से ऑक्सलेट का परीक्षण किया जाता है। देखिए ध्यान दीजिए, इसमें प्रारंभिक परीक्षण देखिए, लवण प्लस सांद्र एच टू एस ओ फोर डालकर गर्म करते हैं तथा निष्कासित गैस को परख नली पर लगी निकास नली के सिरे पर प्रज्वलित करते हैं। यानी हम क्या करते हैं, लवण लेते हैं, लवण में हम थोड़ा सा सांद्र एच टू एस ओ फोर डालते हैं और उसको गर्म करते हैं और जो गैस निकल रही है उसके मुख पर हम क्या ले जाते हैं, जली हुई तिली ले जाते हैं, माचिस की तिली ले जाते हैं। देखिए जो होता क्या है वहां पर, जो निष्कासित गैस है, जो गैस निकलेगी भाई लवण में और जो सांद्र एच टू एस ओ फोर है उनके बीच में रिएक्शन होगी, जो गैस निकलेगी तो निष्कासित गैस नीली ज्वाला के साथ जलती है। यानी इससे हमें क्या पता लगा ऑक्सलेट C2O4 two minus हो सकता है। अब देखिए अभिक्रिया Na2C2O4 plus H2SO4। अब देखिए यहाँ पे हम ऐसा लवण काम में ले रहे हैं जिसमें क्या है, ऑक्सलेट है, ठीक है। तो Na2C2O4 plus H2SO4, इससे बना Na2SO4 plus H2O plus CO plus CO2। तो देखिए जो ध्यान दीजिए यहाँ पे कार्बन मोनोऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड बनती है और इसके कारण ही, कार्बन मोनोऑक्साइड के कारण ही जब निष्कासित गैस को हम जला के देखते हैं तो वो नीली ज्वाला से जलती है। तो हमें क्या पता लगा, भाई ऑक्सलेट हमारा हो सकता है, ठीक है। आगे देखिए निश्चयात्मक परीक्षण करते हैं हम इसके लिए। क्या करते हैं देखिए बच्चों, सोडियम कार्बोनेट निष्कर्ष में हम तनु एसिटिक अम्ल C H three C O O H, ठीक है, यानी एसिटिक अम्ल मिलाते हैं C H three C O O H plus C A C L two विलयन मिलाते हैं, क्या होगा, श्वेत अवक्षेप प्राप्त होगा। तो देखिए श्वेत अवक्षेप क्यों बनेगा समझिए, N A two C two O four plus C A C L two यानी कैल्शियम क्लोराइड का हमने क्या मिलाया, जलीय विलयन मिलाया है वहां पे। तो देखिए बच्चों क्या होगा, C A C two O four calcium oxalate, ये क्या बना है, calcium oxalate plus two N A C L. तो देखिए जो ये कैल्शियम ऑक्सलेट बना है इसके कारण ही क्या होता है, वहां पे श्वेत अवक्षेप आता है, यानी हमारा oxalate C two O four two minus क्या है, निश्चित है, ठीक है। आगे देखिए श्वेत अवक्षेप को पृथक करके, अब देखिए जो श्वेत अवक्षेप प्राप्त हुआ है इसे पृथक करते हैं और तनु H2SO4 के साथ हिलाते हैं। समझिए बच्चों, श्वेत अवक्षेप को पृथक करते हैं, तनु H2SO4 के साथ हिलाते हैं तथा KMnO4 की यानी पोटेशियम परमैंगनेट की 2-3 बूंद डालते हैं। क्या होगा, KMnO4 विलयन रंगहीन हो जाता है। देखिए बच्चों जो पोटेशियम परमैंगनेट है वो कैसा हो जाता है, कलरलेस, रंगहीन हो जाता है, यानी ऑक्सलेट हमारा क्या हो गया, निश्चित, यानी C two O four two minus oxalate हमारा निश्चित है। और देखिए अभिक्रिया देखिए, जो कैल्शियम ऑक्सलेट बना है जिसके कारण श्वेत अवक्षेप आया था, तो देखिए C A C two O four और ये H two S O four के साथ अभिक्रिया करता है, कैल्शियम सल्फेट बन गया सी ए एस ओ फोर और H two C two O four बन गया, ठीक है। अब देखिए two K M N O four plus three H two S O four और five H two C two O four आपस में अभिक्रिया करते हैं, ये बन गया two M N S O four, K two S O four, eight यानी आठ अणु जल के एट एच टू ओ और टेन क्या बन गए सी ओ टू, ठीक है। यानी क्या पता लगा कि जो देखिए के एम एन ओ फोर का जो विलयन है वो कैसा हो जाता है, रंग। क्लियर है, आया समझ में आपको? आगे देखिए, तो अब देखिए परिणाम क्या निकला, यानी दिए गए प्रथम लवण में ऋणायन नाइट्रेट आयन NO3 minus तथा द्वितीय लवण में ऋणायन ऑक्सलेट आयन C two O four two minus उपस्थित है। क्लियर है? तो आया समझ में आपको कि हम नाइट्रेट के लिए और ऑक्सलेट के लिए यहाँ पे क्या-क्या टेस्ट करते हैं। और देखिए बच्चों अब हम लैब में चलते हैं और इन परीक्षणों को करके देखते हैं। तो देखिए लैब में।